नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका चीर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ। दोस्तों, आप सभी की सेवा में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, शीघ्र पतन की समस्या के घरेलू उपायों के बारे में आज बात करेंगे दोस्तों। मुनक्के, यह शरीर में खून और वीर्य को बढ़ाता है। इसके लिए 60 ग्राम मुनक्के भिगो दे और 12 घंटे के बाद इनको चबाकर खाएं। भींगे हुए मुनक्के वीर्य को बढ़ाते हैं और पेट संबंधी कई तरह की बीमारियों को भी दूर करते हैं। धीरे धीरे आप अपनी डाइट में मुनक्कों की मात्रा 200 ग्राम तक भी ले जा सकते हो। जामुन का प्रयोग, जी हाँ दोस्तों, जामुन वीर्य को बढ़ाने का काम करता है और उसे गाढ़ा करता है। अक्सर देखा गया है कि जिन पुरुषों का वीर्य पतला होता है वे थोड़ी सी उत्तेजना में उनका वीर्य स्खलित हो जाता है। वे डेली शाम को पाँच ग्राम जामुन की गुठली का चूर्ण गर्म दूध के साथ ले सकते हैं। जामुन की गुठली का चूर्ण आप अपने घर में खुद भी बना सकते हैं दोस्तों। इसबगोल, पाँच ग्राम मिश्री, पाँच ग्राम इसबगोल और पाँच ग्राम शरबत खसखस को मिला लें और इसे पानी के साथ घोल कर पिएं। यह शीघ्र पतन की समस्या को दूर करता है, जिससे वीर्य जल्दी से स्खलित नहीं होता है। दालचीनी, दालचीनी भी आपको किसी भी दुकान पर आसानी से मिल सकता है। दालचीनी को पीसकर बारीक पाउडर बना लें और रात को सोने से पहले चार चार ग्राम दूध के साथ लें। यह दूध को पचाने के साथ वीर्य की मात्रा को भी बढ़ाता है दोस्तों। बादाम, जिन पुरुषों का वीर्य संभोग के शुरुआती दौर में निकल जाता है उनके लिए बादाम बेहद ज़रूरी है। छः काली मिर्च, दो ग्राम सौंठ, मिश्री और छः बादाम की गिरी को मिलाकर खाएं और बादाम में गर्म दूध पिएं। बेर व नाशपाती का सेवन करना चाहिए। बेर व नाशपाती शुक्रवर्धक प्राकृतिक फल हैं। कतीरा, कतीरा को कूटकर उसका पाउडर बना लें और रात को एक गिलास पानी में आधा चम्मच कतीरा का पाउडर मिला लें। सुबह इस पानी में थोड़ी सी चीनी डालकर इसका सेवन करें। ऐसा करने से शीघ्र पतन की समस्या दूर होती है। छुहारा, छुहारा खाने से शीघ्र पतन और पतले वीर्य की समस्या दूर होती है, इसीलिए पाँच ग्राम छुहारे नित्य खाने चाहिए। चने खाने के फायदे, भीगे हुए चने या सिके हुए चने खाने के बाद दूध पीने से वीर्य गाढ़ा होता है। भीगी चने की दाल में शक्कर मिलाकर रात को सोने से पहले खाएं, इससे आपको फायदा होगा दोस्तों। तुलसी, तुलसी के बीजों को पीसकर चूर्ण बना लें और तीन ग्राम तुलसी के चूर्ण को गुड़ के साथ दूध में मिलाकर सेवन करें। ऐसा करने से पतला वीर्य गाढ़ा बनता है। तुलसी के बीज को पान में रखकर खाने से शीघ्र पतन की समस्या जल्दी दूर होती है। इन प्राकृतिक gahrelu nuskhoं के जरिए आप शीघ्र पतन की समस्या से बच सकते हो, लेकिन इसके अलावा आपको अपनी जीवन शैली में भी परिवर्तन लाना होगा। कम से कम आठ घंटे सोना, समय पर नाश्ता करना, योग करना और टहलना आदि बेहद ज़रूरी है दोस्तों। तो देखा आपने कि आप कैसे घरेलू तो देखा आपने कि कैसे घरेलू खाद्य पदार्थों को यूज कर करके आप अपने शीघ्र पतन की समस्या को दूर कर सकते हैं दोस्तों, निजात पा सकते हैं इससे दोस्तों। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद।